इस वीडियो में हम मासा या HCF ज्ञात करना सीखेंगे। जितनी भी विधियाँ हैं HCF या मासा ज्ञात करने की, उन सभी विधियों से, और मासा या HCF से संबंधित जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो हम अगली वीडियो में देखेंगे। तो पहले हम जानेंगे कि मासा या HCF का मतलब क्या होता है। जब आपको मतलब समझ में आएगा, कॉन्सेप्ट समझ में आएगा, तभी आपको क्वेश्चन आप इसको सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। तो मा सा का मतलब होता है, मा मतलब महत्तम, सा मतलब समापवर्तक, ठीक है। तो ये तो होगी उसकी फुल फॉर्म। HCF का क्या मतलब होता है? एच मतलब हाईएस्ट, सी मतलब कॉमन, एफ मतलब फैक्टर, ठीक है। तो ये हो गया HCF का मतलब। अब हम अलग-अलग शब्दों का मतलब देखेंगे। महत्तम, महत्तम का मतलब होता है सबसे बड़ा। समापवर्तक का क्या मतलब होता है? समापवर्तक आपका दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है, सम प्लस अपवर्तक, ठीक है। ये आपका इन दो शब्दों से बना हुआ है, सम प्लस अपवर्तक। सम का मतलब हो गया समान, मतलब एक जैसे। अपवर्तक का मतलब होता है गुणनखंड, ठीक है। तो क्या मतलब हो गया समपवर्तक का? समान गुणनखंड, ठीक है, सम या समान गुणनखंड, ठीक है। तो पूरा क्या बन गया? महत्तम समान गुणनखंड, मतलब आपके ऐसी संख्याएं जो महत्तम हो, समान हो और दी गई संख्या की गुणनखंड हो, ये आपका हो गया महत्तम समापवर्तक का मतलब, ठीक है। ला, लासा में जो आपका सा होता है, इस सा का मतलब अलग है, ठीक है। यहाँ सा का मतलब हो गया समापवर्तक, यहाँ सा का मतलब होता है समापवर्त्य, ठीक है। अब इसको आप अलग-अलग ब्रेक करोगे तो ये भी दो शब्दों से मिलकर बन जाएगा, सम प्लस अपवर्त्य, ठीक है। यहाँ पे अपवर्त का मतलब होता है गुणज, इंग्लिश में उसको बोलते हैं फैक्टर, वो सॉरी मल्टीपल, ठीक है। गुणज का मतलब जैसे सात की बात करें तो सात का चौदह, इक्कीस, अट्ठाईस, ठीक है। जो उसके टेबल में आते हैं, जो पहाड़ों में आते हैं, वो सब उसके क्या होते हैं? गुणज होते हैं, ठीक है। ला का मतलब होता है यहाँ पे लघुत्तम, मतलब सबसे छोटा, ठीक है। बाकी हम लासा जो है, लासा से संबंधित जो भी वीडियो है वहाँ पे देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने एक ही चीज़ में आपको ये समापवर्तक और समापवर्तक का मतलब बता दिया, इससे आपको डिफरेंस पता चल जाएगा, ठीक है। एक ही इंग्लिश में हाईएस्ट, हाईएस्ट का मतलब होता है सबसे बड़ा, कॉमन, कॉमन का मतलब होता है जो दोनों में समान हो, ठीक है। दो हैं तो दो, तीन हैं तो तीन, जितने हैं उन सब में वो चीज़ क्या होनी चाहिए, एक जैसी होनी चाहिए, समान होनी चाहिए, ठीक है। फैक्टर का मतलब गुणनखंड, ठीक है। इंग्लिश में हम कॉमन को, सॉरी हिंदी में हम कॉमन को बोलते हैं उभयनिष्ठ, ठीक है। जो मैंने आपको बताया था समान एक जैसे, इसको हम शुद्ध भाषा में एकदम बोलते हैं उभयनिष्ठ, ठीक है। ये आपका है हिंदी में, ठीक है। तो अगर हिंदी में इसको एक तरीके से ब्रेक करें तो ये बन जाएगा महत्तम उभयनिष्ठ गुणनखंड, ठीक है। समापवर्तक का मतलब हो जाएगा उभयनिष्ठ गुणनखंड पूरा, ठीक है। तो ये तो हो गया हाईएस्ट कॉमन फैक्टर इंग्लिश में मतलब, ठीक है। अब ये तो मैंने आपको वर्ड्स के अकॉर्डिंग मतलब बता दिया। अब एक्चुअल में इनका क्या मतलब है मैथमेटिकली अगर हम बात करें तो उसको हम एक छोटे से उदाहरण से समझते हैं। हमारे पास उदाहरण है तीस और बारह का, ठीक है। हमारे पास संख्याएं हैं बारह और एक संख्या है तीस, ठीक है। अब शुरू करने से पहले आप एक चीज़ और समझिए, जो उभयनिष्ठ है या कॉमन है, ठीक है, वो अकेला किसी एक संख्या में नहीं होता, उसके लिए कम से कम दो संख्याएं होनी चाहिए या दो से ज़्यादा, ठीक है। तो जो मासा या लासा हम जो भी ज्ञात करते हैं वो कम से कम दो संख्याओं का ही ज्ञात हो सकता है या दो से ज़्यादा का हो, कभी एक संख्या का ज्ञात नहीं होता, क्योंकि एक संख्या में कभी उभयनिष्ठ या कॉमन जैसी चीज़ नहीं होती, ठीक है। जैसे आपसे आपसे किसी ने कहा कि सात का ज्ञात करो, तो सात तो अकेली संख्या है ना, तो कॉमन किस किस से साथ इसका कंपेयर करके आप कॉमन निकालेंगे उभयनिष्ठ, ठीक है। तो ये तो हो गई बहुत छोटी सी बात। अब ये हमारे पास है उदाहरण कि बारह और तीस का मासा या HCF क्या होगा, ठीक है। तो इसके शब्दों में ही इसका पूरा मतलब छिपा हुआ है, इसको कैसे करना है पूरा इसी में छिपा हुआ है, ठीक है। अब देखिए इसमें आपका सबसे लास्ट में फैक्टर, उल्टा चलेंगे, ठीक है, फैक्टर कॉमन फिर हाईएस्ट, ठीक है। तो सबसे लास्ट में आपका इसमें क्या है, आपका है फैक्टर, ठीक है। हिंदी में देखेंगे तो महत्तम सम अपवर्तक, तो अपवर्तक का मतलब फैक्टर ही होता है, ठीक है। सम का मतलब उभयनिष्ठ और महत्तम हाईएस्ट, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम करेंगे फैक्टर, फिर कॉमन, फिर हाईएस्ट। तो सबसे पहले हम करेंगे फैक्टर, तो बारह के फैक्टर आपके हो जाएंगे एक, दो, तीन, चार, छः और बारह, ठीक है। मतलब बारह आपका इन सभी संख्याओं से पूर्णतः विभाजित होगा, डिविजिबल होगा, ठीक है। तीस के हो जाएंगे एक, दो, तीन, पाँच, छः, दस, पंद्रह, तीस, ठीक है। जिन लोगों को फैक्टर निकालना नहीं आते वो मैंने इसके लिए अलग से वीडियो बनाई है, आप वो जाके पहले देख सकते हैं, ठीक है। तो हमें उल्टा चलना था, पहला आपका हो गया फैक्टर, अब कॉमन, ठीक है। कॉमन का मतलब क्या होता है, उभयनिष्ठ। तो आप उभयनिष्ठ देखो मतलब जो दोनों में हो, ठीक है। तीन है, अगर तीन संख्याएं होंगी तो तीन, चार होंगी तो चारों में देखना होगा, ठीक है। यहाँ पे दो हैं तो ऐसे फैक्टर देखो जो दोनों में हो, ठीक है। तो एक तो आपका ये हो गया एक, और आपका आपका ये हो गया दो, ठीक है, और आपका ये हो गया तीन, फिर चार नहीं है, और ये आपका हो गया छः, ठीक है। तो आपके जो कॉमन फैक्टर हैं वो आपके हो जाएंगे एक, दो, तीन और छः, ठीक है। ये सब आपके क्या हो गए, समापवर्तक हो गए, मतलब सम अपवर्तक मतलब उभयनिष्ठ गुणनखंड कॉमन फैक्टर हो गए, ठीक है। अब इसमें आ जाइए, सबसे उल्टा चलना था तो अब आइए सबसे शुरू में हाईएस्ट, महत्तम। महत्तम का मतलब सबसे बड़ा। अब इसमें देखिए सबसे बड़ा कौन सा है, तो एक, दो, तीन, छः में छः क्या है आपका सबसे बड़ा है, ठीक है। तो छः आपका क्या हो जाएगा, HCF हो जाएगा मासा हो जाएगा, ठीक है। तो पूरा जो भी इसका मतलब था वो इसके नाम में ही छिपा हुआ था। सबसे पहले हमने क्या किया, उल्टा चलना शुरू किया, फैक्टर से फैक्टर किए, कॉमन कॉमन लिखे, फिर हाईएस्ट, उसमें से हमने हाईएस्ट वाला अलग कर लिए, चूज कर लिए, वही आपका क्या हो जाएगा, HCF हो जाएगा, मासा हो जाएगा, ठीक है। तो ये पूरा जो मा, मासा का मतलब था वो पूरा इसके नाम के अकॉर्डिंग था। एक और मतलब होता है मासा का, ठीक है। बारह और तीस का मासा हमारा आया था छः, ठीक है। अब ध्यान से देखिएगा आप, बारह को अगर आप छः से विभाजित करेंगे तो विभाजित हो जाएगा आपका दो आ जाएगा। ऐसे ही तीस को जब आप छः से विभाजित करेंगे तो तीस भी विभाजित हो जाएगा। इसका मतलब क्या है, मासा आपका दी गई दोनों संख्याओं को पूरी तरह से विभाजित कर देता है, ठीक है। तो एक तो आपकी डेफिनेशन ये हो गई थी कि जो महत्तम उभयनिष्ठ जो गुणनखंड होते हैं वो उसके क्या होते हैं, मासा होते हैं, ठीक है, संख्याओं के। दूसरी क्या हो गया, एक ऐसी महत्तम तो शब्द आ ही रहा है, ठीक है, तो बड़ी से बड़ी संख्या जो दी गई संख्याओं को पूरी तरह से विभाजित कर दे वो उनका क्या होती है, मासा होती है। ये आपको ये वाला कॉन्सेप्ट भी याद रखना है, कई सारे क्वेश्चंस में इस कॉन्सेप्ट का यूज होता है, ठीक है। अगर हम 12 और 30 की विभाज्यता की बात करें तो ये एक से भी विभाजित हो जाएंगे, दो से भी हो जाएंगे, तीन से भी हो जाएंगे, छः से भी हो जाएंगे। एक से भी दोनों विभाजित हो जाएंगे, दो से भी, तीन से भी और छः से भी। लेकिन जो सबसे बड़ी संख्या इनमें वो है वो क्या है, छः है, इसलिए इनका मासा क्या है, छः है, ठीक है। तो सेकंड डेफिनेशन क्या हो गई कि ऐसी बड़ी से बड़ी संख्या जो दी गई संख्याओं को पूरी तरह से विभाजित कर दे, डिवाइड कर दे, वो क्या होती है, उन संख्याओं की मासा या HCF, ठीक है। अगले उदाहरण में हमें पता करना है पंद्रह और तीस का, ठीक है। तो हमने पंद्रह के फैक्टर कर दिए, एक तीन पाँच पंद्रह, तीस के किए एक दो तीन पाँच छः दस पंद्रह और तीस। अब आ जाइए कॉमन में, ठीक है। तो एक तो आपका ये एक हो गया, फिर आपका ये हो जाएगा तीन, ठीक है, आपका फिर हो जाएगा ये पाँच, फिर आपका ये हो जाएगा पंद्रह, ठीक है। तो ये आपके हो गए कॉमन एक तीन पाँच और पंद्रह। अब आ जाइए हाईएस्ट महत्तम पे, तो वो आपका क्या है, इनमें पंद्रह है, ठीक है। तो आपका फिर इस हिसाब से HCF क्या हो जाएगा, पंद्रह, ठीक है। एक और एग्जाम्पल है पाँच और अठारह, ठीक है। तो पाँच के हो जाएंगे एक पाँच, अठारह के हो जाएंगे एक दो तीन छः नौ अठारह, ठीक है। तो इसमें आप कॉमन देखिए आपका क्या है, एक। इसके अलावा आपको कुछ और भी और कॉमन नहीं दिख रहा, ठीक है। तो उसमें एक ही है, चाहे हाईएस्ट और लोएस्ट के तो उसमें आपको मतलब है नहीं, जब एक ही कॉमन है, ठीक है। तो यही आपका क्या हो जाएगा, HCF हो जाएगा एक, ठीक है। एक और हम उदाहरण लेते हैं छोटा सा, फिर आपको एक मैं बहुत एक इंटरेस्टिंग चीज़ बताऊंगा।
मासा से संबंधित, ठीक है। तो आपका एक हम और उदाहरण लेते हैं, सात और ग्यारह, ठीक है। तो सात के हो जाएंगे एक और सात, इसके अलावा किसी और से नहीं होगा। ग्यारह के हो जाएंगे एक और ग्यारह। अब इसमें आप देखिए आपके केवल एक ही एक कॉमन है, ठीक है। तो जब एक ही एक कॉमन है तो HCF भी क्या हो जाएगा, ये एक ही हो जाएगा, ठीक है। अब आप देखिए पाँच और अठारह का आ गया एक, सात और ग्यारह का भी आ गया एक। अभी हमने जो पीछे किया था पंद्रह और तीस, इसका आया था पंद्रह, ठीक है। तो फैक्ट क्या है एक्चुअल में, दी गई संख्याओं का जो मासा है वो कम से कम एक और ज़्यादा से ज़्यादा सबसे छोटी संख्या के बराबर हो सकता है। मतलब अब ये आपकी संख्या दी हुई है, ठीक है, तो सबसे छोटी संख्या क्या है, एक है, इनमें नहीं है। वैसे हम अगर बात करें तो सबसे छोटी संख्या प्राकृतिक संख्या एक है, ठीक है। तो जो आपकी संख्याएं दी गई हैं उनमें एक से कम कभी नहीं हो सकता, ठीक है। कोई भी कैसी भी संख्याएं हो उनका जो मासा है वो कभी एक से कम नहीं होगा। और अधिकतम उनमें आपकी जो भी संख्याएं हैं उनमें जो सबसे छोटी संख्या होगी उसके बराबर हो सकता है। जैसे इसमें पंद्रह और तीस में सबसे छोटी संख्या पंद्रह है। और हम उदाहरण ले लेते हैं ऐसी रैंडमली, जैसे हमारे पास है मान लो पाँच, पच्चीस और पैंतालीस है, ठीक है। तो इसमें भी आपका जो मैक्सिमम हो सकता है वो सबसे छोटी संख्या के बराबर हो सकता है। सबसे छोटी आपकी संख्या क्या है, पाँच है, ठीक है। तो दो कंक्लूजन हुए। पहला, जो आपका मासा की जो न्यूनतम है, जो मिनिमम मासा है वो एक, एक हो सकता है, एक से कम कभी किसी का मासा नहीं हो सकता। दूसरा, अधिकतम मासा हो सकता है जो आपकी दी गई संख्याएं हैं उनमें जो भी छोटी संख्या है उसके बराबर, ठीक है। तो दो फैक्ट तो ये हो गए। लास्ट आपका है, आप सात और ग्यारह को देखिए। सात आपकी कैसी संख्या है, अभाज्य संख्या है। ग्यारह आपकी क्या है, वो भी अभाज्य संख्या है, और दोनों का आपका मासा क्या आया, ग्यारह आ गया। इससे क्या कंक्लूजन निकला, आपकी जो अभाज्य संख्याएं होती हैं, इंग्लिश में इनको बोलते हैं प्राइम नंबर, उनका HCF हमेशा एक ही आता है, क्योंकि उनमें एक ही ऐसी संख्या होती है जिनसे वो दोनों विभाजित होती हैं, इसके अलावा कोई और संख्या से विभाजित नहीं हो सकते। आंसर एक इसमें भी आया है, लेकिन इसमें आपकी अठारह जो है अभाज्य संख्या नहीं है, ठीक है। तो इसमें हम हमेशा वाली कंडीशन नहीं है, लेकिन अभाज्य संख्याओं के केस में हमेशा आंसर क्या होगा, मासा ग्यारह ही एक ही होगा, चाहे संख्या दो हो चाहे दो से ज़्यादा हो, ठीक है। तो ये फैक्ट आप याद रखना, अभाज्य संख्याओं के केस में मासा क्या है, हमेशा एक ही होता है, एक से कभी ज़्यादा नहीं हो सकता, ठीक है।
अब यहाँ देखिए पाँच और अठारह, आपकी जो पाँच और अठारह हैं ये किस प्रकार की संख्याएं हैं, ठीक है। इन जिस जिन संख्याओं में आपका कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं होता, कोई भी उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं होता, केवल एक के अलावा वो आपकी होती हैं सह अभाज्य संख्याएं, ठीक है। ये सह अभाज्य शब्द यहाँ पे ज़रूर है, लेकिन अभाज्य होना कोई ज़रूरी नहीं होता है, ठीक है। जैसे आपका अठारह देखिए अभाज्य संख्या नहीं है ना, लेकिन पाँच और अठारह ये दोनों ऐसी संख्याएं हैं जिनमें एक के अलावा कोई और उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं है, फैक्टर नहीं है, ठीक है। तो इस प्रकार की संख्याएं आपकी कैसी होती हैं, सहभाज्य संख्याएं, इंग्लिश में उसको बोलते हैं को प्राइम नंबर। अब इनका लासा मासा कितना आया, एक, ठीक है। तो एक रिजल्ट और निकला कंक्लूजन कि आपकी जितनी भी सह अभाज्य संख्याएं हैं उन सबका मासा हमेशा कितना होता है, एक, ठीक है। तो अब आगे मैंने क्या किया, दो क्रमागत संख्याओं का कोई भी मैंने उदाहरण लिया, ठीक है, चाहे दो ले लो चाहे तीन ले लो, ठीक है। तो मैंने दो क्रमागत संख्याओं का उदाहरण लिया, कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स लिए जो आपके क्रम से हो, मतलब आप उसको चाहे प्राकृतिक बोल लें चाहे आप उसको पूर्ण संख्या बोल लें, ठीक है, बात एक ही है। तो मैंने उदाहरण लिया है चौदह और पंद्रह का। आप किन्हीं भी संख्याओं का उदाहरण ले सकते हैं, बड़ी छोटी कैसे भी, ठीक है। मैंने चौदह और पंद्रह का उदाहरण लिया। अब चौदह के जो गुणनखंड होंगे वो एक, दो, सात और चौदह होंगे। पंद्रह के जो गुणनखंड होंगे वो एक, तीन, पाँच और पंद्रह होंगे। अब आप यहाँ पे देखिए आपका जो उभयनिष्ठ है वो क्या है, केवल एक है, ठीक है। आपका उभयनिष्ठ क्या हो जाएगा, इसमें एक हो जाएगा, तो आपका मासा भी क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से कंक्लूजन क्या निकला कि आपकी जो दो क्रमागत संख्याएं होती हैं, कंसेक्यूटिव नंबर होते हैं, उनका मासा हमेशा कितना होता है, एक होता है, ठीक है। आप और भी उदाहरण लेके चेक कर सकते हैं, ठीक है। अब मैंने दूसरा उदाहरण लिया क्रमागत सम संख्याओं का, क्रमागत सम संख्याओं का, ठीक है। तो आप कोई भी उदाहरण ले सकते हैं। मैंने उदाहरण ले लिया बीस बाईस का। बीस और बाईस क्रम से हैं, ठीक है। आपको क्रम से लेना है, छोड़ के नहीं लेना। बीस के बाद अगली संख्या बाईस ही आएगी, ठीक है, या बाईस चौबीस ले लो, चौबीस छब्बीस, ठीक है। तो आप कोई भी क्रम से संख्या लेना है, दो लो चाहे दो से ज़्यादा लो, उससे मतलब नहीं है, ठीक है। अब बीस के फैक्टर क्या हो जाएंगे, एक, दो, चार, पाँच, दस और बीस, और बाईस के क्या हो जाएंगे, एक, दो और ग्यारह। अब आप इसमें देखिए आपके कॉमन आ रहा है एक और दो, ठीक है। तो आपका एक और दो क्या है, कॉमन है, लेकिन बड़ा क्या है, महत्तम क्या है, दो है, ठीक है। तो आपका मासा क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा, ठीक है। तो इससे कंक्लूजन क्या निकला कि आपकी जो दो क्रमागत कंसेक्यूटिव सम संख्याएं होती हैं उनका मासा हमेशा दो होता है, ठीक है। अब आगे मैंने उदाहरण लिया दो क्रमागत विषम संख्याओं का, ठीक है। तो 25 और 25 के बाद अगली विषम संख्या होगी 27 होगी, ठीक है। दो दो जोड़ के विषम संख्या आ जाती है, दो दो जोड़ के सम संख्या आ जाती है अगली, ठीक है। तो 25 और 27 का लिया, आप कोई भी ले सकते हैं, ठीक है।
पच्चीस के फैक्टर होंगे एक, पाँच और पच्चीस। सत्ताईस के होंगे एक, तीन, नौ और सत्ताईस, ठीक है। अब देखिए उभयनिष्ठ क्या है, दोनों में केवल एक ही है, ठीक है। तो मासा भी क्या हो जाएगा, केवल एक ही हो जाएगा, ठीक है। तो इससे क्या कंक्लूजन निकला कि आपके जो विषम अभाज्य संख्याएँ होती हैं, सॉरी विषम जो संख्याएँ होती हैं क्रमागत, इनको हम इंग्लिश में बोलते हैं ऑड नंबर, उनका मासा हमेशा कितना आता है, एक ही आता है, ठीक है। आपके कैसी भी संख्याएँ हो, बड़ी हो चाहे छोटी हो, मासा हमेशा विषम संख्या का कैसा आएगा, एक ही आएगा, ठीक है। तो अब तक आपके टोटल सात कंक्लूजन निकले, सात रिजल्ट आए हैं, सात फैक्ट आए हैं। पहला क्या है कि मासा का जो न्यूनतम मान है वो एक होता है, ठीक है, एक से कम कभी मासा नहीं हो सकता। दूसरा क्या है, मासा का अधिकतम मान सबसे छोटी की संख्या के बराबर हो सकता है, ठीक है, अधिकतम मान सबसे छोटी संख्या के बराबर हो सकता है, उससे कभी बड़ा नहीं होगा। तीसरा क्या है, अभाज्य संख्याओं का मासा हमेशा कितना होता है, एक होता है, ठीक है। चौथा क्या है, सह अभाज्य संख्याओं का मासा हमेशा कितना होता है, वो भी एक होता है। पांचवा क्या है, दो क्रमागत संख्याओं का मासा क्या है, वो भी हमेशा एक ही होता है। छठा क्या है, दो क्रमागत विषम संख्याओं का मासा क्या है, वो भी हमेशा एक ही होता है, मैं आपको उदाहरण लेके बता चुका हूँ। सातवां क्या है, दो क्रमागत सम संख्याओं का मासा हमेशा दो होता है, ठीक है। तो जो अलग है, एक तो ये वाला है और एक लास्ट वाला, ठीक है, बाकी सब में एक ही एक है, ठीक है। तो आपको दो क्रमागत सम संख्याओं वाला याद रखना है कि दो क्रमागत सम संख्याओं का मासा हमेशा दो होता है, ठीक है, कोई मुश्किल नहीं है। सम इंग्लिश में उसको बोलते हैं इवन नंबर, और आपको पता है जो संख्याएँ दो से विभाजित होती हैं वो क्या होती हैं, सम संख्याएँ होती हैं, इवन नंबर होते हैं, ठीक है। तो आपको उससे याद रहेगा कि दो से विभाजित वाली सम संख्याएँ, तो मासा भी क्या होगा, दो ही होगा, ठीक है, बाकी सब में एक एक। और इसका कोई बहुत ज़्यादा यूज नहीं है, इसका कोई डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं आता, बस कॉन्सेप्ट के लिए ये कभी-कभी काम आ जाता है, ठीक है। मासा या HCF ज्ञात करने की हमारे पास तीन विधियां हैं। पहली है आपकी गुणनखंड विधि, फैक्टर मेथड, दूसरी आपकी अभाज्य गुणनखंड विधि, प्राइम फैक्टर मेथड, तीसरी आपकी है भाग विधि, डिवीजन मेथड, ठीक है। इसमें आपकी जो सबसे इंपॉर्टेंट मेथड है जिसका मोस्टली यूज करते हुए आपका सेकंड वाला है अभाज्य गुणनखंड विधि। अब मोस्टली जो है हम लोग इसी मेथड से मासा ज्ञात करते हैं। सेम आपकी तीन विधियां ही लासा के लिए भी होती हैं, अभाज्य गुणनखंड रहती है और भाग रहती है, बस ये गुणनखंड विधि में थोड़ा चेंज होकर ये गुणनखंड की जगह आपका गुणज हो जाता है, क्योंकि वहाँ पे हम मल्टीपल की बात करते हैं, गुणनखंड की बात नहीं करते लासा के केस में, ठीक है। बाकी ये दो विधियाँ सेम होती हैं, टोटल तीन ही विधियाँ हैं लासा के लिए भी, ठीक है। तो वन बाई वन अब हम तीनों विधियों की देखेंगे, गुणनखंड विधि, अभाज्य गुणनखंड विधि और भाग विधि, ठीक है।
तो पहली विधि है गुणनखंड विधि, फैक्टर मेथड। इसमें होता क्या है, आपके जो भी नंबर्स हैं आपको जिनका मासा पता करना है आप उनके गुणनखंड लिखिए, ठीक है, और उसमें जो भी सबसे बड़ा है, कॉमन है, उसको आप लिख लीजिए, वो उसका क्या हो जाएगा, मासा हो जाएगा। अभी मैंने जो भी आपको पूरा कॉन्सेप्ट समझाया था मासा का, उसमें मैंने यही किया था, फैक्टर लिखे थे, सबसे उनके कॉमन लिखे थे, उसके बाद जो भी उसमें सबसे बड़ा था वो हमारा क्या हो गया था, मासा हो गया था, ठीक है। तो जो मैंने वहाँ पे जितने भी एग्जाम्पल्स लेके समझाए थे वो सब आपके गुणनखंड विधि से ही पता किए थे, ठीक है। फिर भी मैं एक उदाहरण और लेके यहाँ पे देख लेते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास आठ, सोलह और बीस, ठीक है। तो आठ के फैक्टर हो जाएंगे एक, दो, चार, आठ, सोलह के फैक्टर हो जाएंगे एक, दो, चार, आठ, सोलह, बीस के फैक्टर हो जाएंगे एक, दो, चार, पाँच, दस और बीस, ठीक है। अब देख लीजिए कॉमन कौन कौन से हैं, एक है सब में, दो है सब में, चार है सब में, बस, ठीक है, इसके अलावा और कोई नहीं है। अब एक चीज़ और देखिए, आठ, आठ तीनों में तो नहीं है लेकिन इन दोनों में है, ठीक है। आठ और सोलह में आपका आठ है लेकिन बीस के पास नहीं है, ठीक है। तो जब हम मासा पता करते हैं तो हम सभी संख्याओं में देखते हैं जिनका हमको मासा पता करना है, केवल दो या तीन या चार से बात नहीं होती, जितनी भी दे रखी है सभी में। यहाँ पे तीन है तो तीनों में आपका कॉमन होना चाहिए, ठीक है। तो आठ इन दोनों में है बट तीनों में नहीं है, तो आठ को हम नहीं लेंगे, ठीक है। तो एक चार, एक, दो और चार हो गए आपके कॉमन, इसमें आपका सबसे बड़ा क्या है, चार है, तो मासा आपका क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा, ठीक है। तो ये तो हो गया सबसे बेसिक मेथड गुणनखंड विधि, फैक्टर मेथड, ठीक है। जो भी हमने प्रीवियस अभी आपको बताया था पूरा कॉन्सेप्ट, वो सब जो है गुणनखंड विधि से ही हमने सॉल्व किए थे। ये आपका सेकंड मेथड है अभाज्य गुणनखंड विधि, प्राइम फैक्टर मेथड, ठीक है। इसमें क्या होता है, पहले वाले में अभाज्य शब्द नहीं था, केवल गुणनखंड शब्द था, ठीक है। तो हम क्या करते थे, जो भी संभव गुणनखंड है वो सब लिखते थे, कॉमन लिखा और हाईएस्ट वाला उसमें से निकाल दिए, वो जाता था आंसर। लेकिन इसमें अभाज्य शब्द आ गया तो हम केवल अभाज्य गुणनखंडों की बात करेंगे, और अभाज्य गुणनखंड कैसे ज्ञात करते हैं वो आपको मैं इससे पहले वाली वीडियो में बता चुका हूँ, ठीक है। यहाँ पे हम डायरेक्ट करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम एक उदाहरण ले लेते हैं। हमारे पास उदाहरण है तिरसठ और एक सौ पाँच का, ठीक है। तो तिरसठ के फैक्टर क्या होंगे, एक सौ पाँच के क्या होंगे, वो हम यहाँ पे लिखेंगे। यहाँ पे मैं ज्ञात कर रहा हूँ दोनों के फैक्टर, ठीक है। तो सबसे पहले तिरसठ के, तो मैं बहुत कम टाइम लेके उसको करूँगा जल्दी जल्दी, ठीक है। मैं इसको सिखा चुका हूँ कैसे करते हैं, ठीक है। तीन दूनी छः, तीन एकम तीन, दो सत तीन सत्ते चौदह, सात एकम सात, ठीक है। अब हम करेंगे एक सौ पाँच के, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ तिरसठ के फैक्टर हो जाएंगे तीन गुणा तीन गुणा सात। अब एक सौ पाँच के करेंगे हम, जिसको नहीं आते हैं वो प्रीवियस वीडियो देख लें, उसमें मैंने पूरा डिटेल में बताया है कैसे याद करते हैं अभाज्य गुणनखंड, ठीक है। तो उसमें तीन तीन नौ, तीन पंजे पंद्रह, पाँच सत्ते पैंतीस, सात एकम सात, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा तीन गुणा पाँच गुणा सात, ठीक है। ये आपके हो गए एक सौ पाँच के गुणनखंड, ठीक है। अब जो कॉमन है वो सभी में चलेगा, ठीक है। तो अब इसमें देखिए कॉमन उभयनिष्ठ कौन कौन से हैं। उभयनिष्ठ है आपके पास तीन और सात, ठीक है। अब देखिए केवल जो गुणनखंड विधि थी, जो फैक्टर मेथड था, उसमें हम सबसे बड़ा वाला लेते थे, लेकिन यहाँ पे अभाज्य में क्या है, कॉमन जितने भी हैं वो हम सब लेंगे। तो तीन भी कॉमन है, सात भी कॉमन है, इसके अलावा कुछ कॉमन होते हैं वो भी लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे बड़े की हम बात नहीं करते, जितने होते हैं सबको हम लिख लेते हैं, जो भी कॉमन है उन सबको, और उनकी हम कर देते हैं मल्टीप्लाई। तो सात तीन इक्कीस, तो इनका HCF क्या हो जाएगा, इक्कीस हो जाएगा, ठीक है। अगला उदाहरण हमारे पास तैंतीस सत्तर, ठीक है। तो तैंतीस के मैंने अभाज्य गुणनखंड लिखे तीन गुणा ग्यारह, सत्तर के दो गुणा पाँच गुणा सात। अब इसमें देखिए आप उभयनिष्ठ, तो इसमें आपको कुछ भी उभयनिष्ठ नहीं दिख रहा होगा, ठीक है। तो इस केस में हम क्या करेंगे, अपनी तरफ से कर देंगे एक से गुणा, क्योंकि एक तो सभी का गुणनखंड होता है, और एक से आप इसमें अगर मल्टीप्लाई कर दोगे तो कोई चेंज होना नहीं है, क्योंकि एक से अगर आप गुणा करोगे तो वापस आपका तैंतीस ही मिलेगा, इसमें आपका वापस सत्तर ही मिलेगा, ठीक है। तो बस हमने एक से मल्टीप्लाई कर दिया, लेकिन चेंज कुछ भी नहीं हुआ, ठीक है। अब आपको कॉमन मिल गया एक। अब ये जो एक से हमने मल्टीप्लाई किया ये बस समझाने के लिए था, ठीक है। जब हमें कुछ भी कॉमन नहीं दिखे तो हम क्या करेंगे, अपनी तरफ से एक से कर लेंगे मल्टीप्लाई, ठीक है। अब कॉमन क्या आ गया, एक, ठीक है। अकेला एक ही कॉमन है तो इसका मासा भी क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा, ठीक है। तो ये तो हो गया कि जब आपको कोई भी अभाज्य गुणनखंड नहीं दिखता है तो आप क्या करेंगे, उसका डायरेक्ट आंसर लिख देंगे एक, ठीक है। सॉल्व करेंगे, मल्टीप्लाई करके दिखाइए चाहे ना दिखाइए, ठीक है। दूसरा अगर हम इसी टाइप का उदाहरण लें, जैसे हमारे पास है पंद्रह और आठ, ठीक है। तो पंद्रह के हो जाएंगे तीन गुणा पाँच, आठ के हो जाएंगे दो गुणा दो गुणा दो। तो अब आप चाहे एक मल्टीप्लाई करके दिखाइए, क्योंकि इसमें कॉमन तो कुछ है नहीं, चाहे आप डायरेक्ट लिख दीजिए कि मासा क्या होगा, एक होगा, ठीक है। और एक से कम कभी मासा हो नहीं सकता, और अधिकतम क्या हो सकता है, उन संख्याओं में जो भी छोटी संख्या है उसके बराबर, ठीक है।
नेक्स्ट एग्जाम्पल हमारे पास साठ बहत्तर छियानवे, साठ के फैक्टर होंगे दो गुणा दो गुणा तीन गुणा पाँच, बहत्तर के दो गुणा दो गुणा दो गुणा तीन गुणा तीन, छियानवे के दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा तीन, ठीक है। अब देखिए कॉमन इनमें कौन कौन से, एक तो इसमें आपका ये दो कॉमन है, ठीक है, ये दो है कॉमन, और ये दो इन दोनों में है, लेकिन हमें तीनों में ही देखना है, ठीक है। तो ये आपके है, बाकी ये तीन कॉमन, ठीक है। तो आपको ये बात ध्यान रखनी है कि जितनी भी संख्याओं का हमें मासा ज्ञात करना चाहे, दो हो चाहे तीन, तीन से ज़्यादा, उन सभी संख्या में वो कॉमन होने चाहिए, केवल कुछ संख्याओं में ही कॉमन होने से काम नहीं होगा, ठीक है। तो ये दो देखो इन दोनों में है, और ये, लेकिन फिर भी हमने इसको नहीं लिया क्योंकि केवल दो में है, सब में होना चाहिए था, ठीक है। तो आपके जो कॉमन हुए वो दो हुआ, ये वाला दो और ये वाला तीन, ठीक है। इन सब की कर दो मल्टीप्लाई, दो दूनी चार, तीन बारह, ठीक है। तो आपका मासा क्या हो जाएगा, बारह हो जाएगा, ठीक है। अगला उदाहरण हमारे पास चार चौंसठ पच्चीस और छत्तीस का, ठीक है। तो इसमें पैंतालीस गुणा तीन गुणा तीन गुणा पाँच, चौंसठ के दो गुणा दो गुणा दो, दो गुणा दो गुणा दो, पच्चीस के पाँच गुणा पाँच, छत्तीस के दो गुणा दो गुणा तीन गुणा तीन। अब देखिए जो सभी में कॉमन हो, तो तीन इसमें है, इसमें है, मतलब सभी में नहीं है, ये तीन भी सभी में नहीं होगा, पाँच इसमें है, इसमें है, इसमें है, इन दोनों में सभी में नहीं है, ठीक है। दो तो केवल अकेला इसमें है और इसमें है, ठीक है। तो आपको इसमें ऐसा कोई भी नहीं दिख रहा होगा जो चारों में हो, कुछ आपके जो है वो दो में है, कुछ तीन में आ रहे हैं, ठीक है। तो चारों में आपके जो है ऐसा कोई भी नहीं है जो चारों में आ रहा हो, ठीक है। तो इस केस में क्या होगा, आपका जो कॉमन फैक्टर है वो कोई भी नहीं होगा, ठीक है। तो इस केस में मैंने आपको बताया था जब आपको कोई भी कॉमन फैक्टर ना दिखे, कोई भी उभयनिष्ठ गुणनखंड ना दिखे, तो आप क्या करें, या तो वन से मल्टीप्लाई करके दिखा दें, ठीक है, या फिर आप इसको बस डायरेक्ट अपने आंसर में लिख दें एक, क्योंकि हमें पता है कि जब कुछ भी कॉमन फैक्टर नहीं होता तो एक ही होता है, ठीक है। तो कॉमन फैक्टर इस केस में क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा, तो इसका मासा भी क्या हो जाएगा, एक ही होगा, ठीक है। तीसरा मेथड है हमारे पास भाग विधि डिवीजन मेथड। जैसा कि इसके नाम में है भाग विधि डिवीजन, इसमें हमें क्या करना होता है, भाग देना होता है, और भाग हम कैसे देते हैं, छोटे नंबर से बड़े नंबर को, ठीक है। तो एक उदाहरण है हमारे पास, सबसे पहला बयालीस चार सौ पचपन का, ठीक है। अब बयालीस और चार चार सौ पचपन का आपको मासा पता करना है, ठीक है। तो बयालीस छोटा है, चार सौ पचपन बड़ा है, तो आप बयालीस से करिए चार सौ पचपन को भाग, ठीक है। तो बयालीस से कम बयालीस, आपके यहाँ बचेगा तीन, पैंतीस, ठीक है। अब देखिए, अब पैंतीस से छोटा आ गया तो अब ये आगे तो भाग होगा नहीं, तो अब हम क्या करेंगे, ये जो आपका जो शेषफल नीचे पैंतीस आ गया, अब इससे अब हम इस बयालीस को करेंगे भाग, ठीक है। तो अब पैंतीस से करेंगे इस बयालीस को भाग, तो हमने यहाँ पे लिख दिया बयालीस, ठीक है। तो पैंतीस से कम पैंतीस आपका बचेगा यहाँ पे सात। अब देखिए सात पैंतीस से छोटा आ गया तो आपका सात क्या हो गया, शेषफल हो गया। तो अब, अब हम सात से भाग देंगे इस पैंतीस को, ठीक है, सात से भाग देंगे हम उस पैंतीस को, तो आपका हो जाएगा सात पंजे पैंतीस और आपका रिमाइंडर अब आ गया जीरो, ठीक है। तो अब रिमाइंडर क्या है इसमें आपका जीरो आ गया, शेषफल शून्य है, तो ये आपका और आगे सॉल्व नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो जिस स्टेप में आपको जो रिमाइंडर आपका है वो शून्य मिलेगा, उस स्टेप का ये वाला स्टेप है पूरा, ठीक है। इस स्टेप का जो डिवीजर है, जो आपका भाजक है, वो क्या होता है, हमारा मासा हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका मासा क्या हो जाएगा, इस लास्ट स्टेप का डिवीजर क्या है, सेवन है, भाजक क्या है, सात है, तो मासा आपका क्या हो जाएगा, सात, ठीक है। दूसरा उदाहरण है हमारे पास तैंतीस सत्तर, ठीक है। तो तैंतीस छोटा सत्तर बड़ा है, तो तैंतीस से हम देंगे सत्तर को भाग, ठीक है। तो तैंतीस सत्तर है, तो तैंतीस दूनी आपका हो जाएगा छियासठ, ठीक है। आपका क्या बचेगा, चार। अब चार तो आपका तैंतीस से छोटा है, ठीक है, तो यहाँ पे शेषफल हो गया। तो अब हम इस चार से करेंगे इस तैंतीस को भाग, ठीक है। तो चार से दो तैंतीस को भाग, तो चार अट्ठे बत्तीस, आपका बचेगा एक, एक चार से छोटा हो गया तो ये यहाँ पे शेषफल आ गया, ठीक है। अब एक से हम भाग देंगे इस चार को, ठीक है, तो एक से चार को देना है भाग, तो एक चौका चार, आपका क्या बचा, जीरो, ठीक है। और ये वाली जो भाग की प्रक्रिया हम तब तक करते जाएंगे जब तक कि हमारा शेषफल जीरो नहीं आ जाएगा, ठीक है। और जिस स्टेप में आपका शेषफल जीरो आएगा, जैसे आपका ये वाला ये जो लास्ट स्टेप है वो ये है, इसमें आपका शेषफल जीरो, ठीक है। तो इसका जो भाजक है, जो डिवीजर है जिससे हमने भाग किया है, वो आपका क्या हो जाएगा, मासा हो जाएगा। तो उसमें मासा आपका क्या है, एक है, ठीक है। अगला उदाहरण है हमारे पास पंद्रह एक सौ पैंसठ, तो पंद्रह छोटा एक सौ पैंसठ बड़ा है, तो पंद्रह से हम देंगे एक सौ पैंसठ को भाग, ठीक है। तो पंद्रह एकम पंद्रह बचा एक और ये पाँच, पंद्रह एकम पंद्रह, ठीक है, आपका आ गया शेषफल जीरो। अब इसमें देखिए आपका एक ही स्टेप में आपका जो है शेषफल क्या आ गया, शून्य आ गया। तो यहाँ पे आपका रिमेन मासा क्या हो जाएगा, पंद्रह हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि इसमें आपका स्टेप क्या एक ही है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका मासा क्या हो जाएगा, पंद्रह।
अगले उदाहरण में हमारे पास तीन संख्याएं हैं, बारह, पाँच सौ और चौबीस सौ अट्ठाईस, ठीक है। तो इसमें आप सबसे छोटी और सबसे बड़ी संख्या देखिए, बीच वाली को हम बाद में देखेंगे, ठीक है। तो बारह और चौबीस अट्ठाईस, दो हज़ार चार सौ अट्ठाईस, ठीक है। तो बारह छोटी है, चौबीस सौ अट्ठाईस बड़ी है, तो बारह से आप भाग कीजिए चौबीस सौ अट्ठाईस को, ठीक है। तो बारह से हमने चौबीस सौ अट्ठाईस को किया भाग, तो बारह दूनी चौबीस, आपके यहाँ बचा जीरो। नेक्स्ट नंबर लिया दो, अब दो तो छोटा है बारह से तो भाग हो नहीं पाएगा, तो यहाँ पे हमने जीरो लिख के नेक्स्ट डिजिट भी उतार ली आठ, ठीक है। अब बारह दूनी चौबीस, ठीक है। अब आपके यहाँ से क्या बचेगा चार, अब आगे तो कोई डिजिट है नहीं, तो चार आपका क्या हो गया, शेषफल हो गया। लेकिन ये अब इस चार से हम क्या करेंगे, अब इस करेंगे बारह को भाग, क्योंकि शेषफल आपका भी जीरो नहीं आया, ठीक है। तो चार से करेंगे इस बारह को भाग, तो चार तिया बारह, आपका क्या आ जाएगा यहाँ पे जीरो, ठीक है। तो इस स्टेप में आपको मिल गया जीरो, ठीक है। तो बस यहीं पे हम इसको छोड़ देंगे, तो यहाँ से आपका हमको मिल गया चार। तो इसका मतलब क्या है कि बारह और चौबीस सौ अट्ठाईस का जो मासा है वो चार है, लेकिन हमें इन तीनों का पता करना है। तो अब हम क्या करेंगे, इन दोनों का जो मासा आया चार, इससे करेंगे अब हम इसको भाग, ठीक है। तो अब करेंगे हम चार से पाँच सौ को भाग, तो चार एकम चार बचा एक और ये जीरो आ गया, चार दूनी आठ बचा दो और ये जीरो आ गया, चार पंजे बीस, ठीक है। तो यहाँ पे आपका क्या आ गया जीरो, ठीक है। तो चार से भी इसे भाग करने पर आपके यहाँ पे जीरो आ गया, इस पूरे एक ही स्टेप में ये आपका जीरो है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है कि चार आपका क्या है, इन तीनों संख्याओं का क्या है, मासा क्या है आपका चार है, ठीक है। क्योंकि इन दोनों का तो चार आया था और चार से पाँच सौ का भाग दिया तो इस केस में भी आपका हमको जीरो मिल गया, ठीक है। तो चार क्या है, इन तीनों संख्याओं का मासा है, ठीक है। तो ये तो था पूरा कि मासा का मतलब क्या है और इसको ज्ञात करने की कौन-कौन सी विधियां हैं। बाकी मासा से संबंधित जो भी संभावित प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं उन सभी को हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे।